हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob। मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, आज हम BEd द्वितीय वर्ष प्रथम प्रश्न पत्र शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियां पढ़ेंगे और इसके अंतर्गत हम देखेंगे Lecture number 19। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 18। रिचड सचमैन पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान का उल्लेख कीजिए। मतलब रिचड सचमैन पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान। उत्तर है आपका पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान के प्रवर्तक, मतलब पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो माने जाते हैं रिचड सचमैन, इसलिए इनके नाम पर ही इस प्रतिमान का नाम रख दिया गया है। छात्रों में वैज्ञानिक ढंग से पूछताछ तथा पृच्छा कौशल का विकास करने के उद्देश्य से सचमैन ने इस प्रतिमान का विकास किया। अगर आपको कहीं भी पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान आ जाए या पृच्छा कौशल का विकास किस प्रतिमान के तहत किया जाता है, तब भी आप रिचड सचमैन ही जानेंगे। कभी-कभी बीच से क्वेश्चन पूछ लेता है, तो ये टॉपिक आपका क्लियर होना चाहिए, जिससे आपको कभी भी कोई भी परेशानी ना हो। यह प्रतिमान वैज्ञानिक विधि एवं वैज्ञानिक धारणा पर आधारित है, जो छात्रों को विद्वतापूर्ण पूछताछ के लिए प्रशिक्षित करता है। इसमें छात्रों को पूछताछ की पूरी तरह से स्वतंत्रता दी जाती है, जिससे वे अनुशासित ढंग से प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित होते हैं। इस तरह पूछताछ से छात्रों में व्यक्तिगत क्षमताओं का विकास होता है, जिससे सामाजिक क्षमताओं का विकास और समायोजन कर सकें। दोस्तों, ये छात्रों को विद्वतापूर्ण पूछताछ के लिए प्रशिक्षित करता है। ये प्रतिमान आपका छात्रों में प्रश्न कौशल विकसित करता है, किस तरह से पूछताछ जिससे वो अपने व्यक्तिगत क्षमताओं का विकास कर पाते हैं, जिससे, जिससे वे सामाजिक क्षमताओं का विकास और समायोजन कर सके। पूछताछ प्रतिमान के संदर्भ में सचमैन विशिष्ट विचार रखते हैं। उनके इन्हीं विशेष विचारों को इस प्रतिमान का दर्शन कहा जाता है। पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान के प्रमुख तत्व निम्नलिखित हैं। नंबर 1 है उद्देश्य। छात्रों में ज्ञानात्मक कौशलों का विकास करना इस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य है। मतलब छात्रों में ज्ञानात्मक कौशल, उनके ज्ञान में वृद्धि, ज्ञान में निपुणता कैसे लाएं, इस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य है। छात्रों की प्रकृति की जिज्ञासा व अभिरुचियों वाली होती है। मतलब छात्रों की जो प्रकृति होती है, उनका जो नेचर होता है, वो जिज्ञासा यानी कि उनके अंदर एक्साइटमेंट होता है कि वो किसी भी चीज़ को कैसे जाने, और उनके अंदर अभिरुचि भी होती है।
वे स्वयं खोज के द्वारा अपना अथवा पूछ के, पूछताछ के माध्यम से घटनाओं के बारे में जानकर उनकी तार्किक ढंग से व्याख्या करते हैं। मतलब छात्रों में इस चीज़ की बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती है कि वो किसी भी चीज़ को कैसे जाने और उसके बारे में तार्किक जानकारी कैसे इकट्ठा करें। इस प्रतिमान द्वारा छात्रों के व्यक्तिगत क्षमताओं का विकास उपयुक्त ढंग से हो सकता है। यह प्रतिमान छात्रों को स्वतंत्र रूप से सीखने और पूछताछ करने योग्य बना देता है। छात्र जटिल से जटिल समस्या का सामना करके उसे हल करने हेतु स्वयं ही तैयार हो जाते हैं। सचमैन के अनुसार पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान का लक्ष्य छात्रों में खोज एवं आंकड़ों में विश्लेषण में दक्षता एवं कौशल विकसित करना है। मतलब पूछताछ प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, लक्ष्य क्या होता है, जिससे छात्रों में खोज और आंकड़ों का विश्लेषण में दक्षता और कौशल विकसित करना। मतलब इन सारे कौशलों का विकास करना जो खोज और आंकड़ों से संबंधित होते हैं, इसका विकास करना पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान का मुख्य लक्ष्य होता है, जिससे वे स्वयं घटनाओं की व्याख्या कर सके तथा उसमें विभिन्न तत्वों के पारस्परिक संबंध खोज सके एवं सत्यता का पता लगा सके। अर्थात छात्रों के व्यक्तिगत क्षमताओं का विकास करना तथा सिद्धांतों का बोध कराना इस प्रतिमान का मुख्य उद्देश्य होता है। यहाँ पे हमने देखा उद्देश्य, अब हम देखते हैं संरचना। इस प्रतिमान की संरचना की पांच अवस्थाएं होती हैं। मतलब ये जो प्रतिमान बनते हैं इनकी पांच अवस्थाएं हैं। नंबर का होता है समस्या की पहचान करना। पहला जो इनकी अवस्था वो होती है पहली अवस्था समस्या की पहचान करना, मतलब समस्या कहाँ है उसको पहचानना। इस अवस्था में शिक्षक के निर्देशन में छात्र समस्या की पहचान करते हैं। समस्या की पहचान इस तरह से होनी चाहिए जिससे छात्र तनाव का अनुभव करें। मतलब इस तरह की समस्या होनी चाहिए जिसपे छात्र अपने खोज और तर्क का यूज कर सकें। नंबर खा है समस्या संबंधी प्रयोग करना। इस अवस्था में शिक्षक से छात्र प्रश्न पूछकर सूचनाओं को एकत्रित करते हैं। छात्रों द्वारा यह पूछताछ उस समय तक चलती रहती है जब तक छात्र प्रस्तुत समस्या के स्पष्टीकरण तक नहीं पहुंच जाते। शिक्षक छात्रों को यह बताता है कि उन्हें किस प्रकार से पूछताछ करनी है। उस, इसमें मूल बात यह है कि इसके द्वारा छात्रों को पूछताछ करने के सही तरीके का उचित प्रशिक्षण मिल जाना चाहिए।
प्रारंभ में प्रश्न ऐसे पूछे जाने चाहिए जिसका उत्तर हाँ या ना में हो। शिक्षक छात्रों को यह भी निर्देश देता है कि वह एक समय पर जितने चाहे उतने प्रश्न पूछ सकता है। पूछताछ के समय अपने सहपाठियों से विचार विमर्श भी कर सकता है। मतलब उसके जो सहपाठी हैं, उस समय उनसे भी विचार विमर्श कर सकता है। नंबर गा है आंकड़ों का संग्रह करना। इस अवस्था में पुष्टिकरण हेतु आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं। यह कार्य दो प्रकार से होता है। पहला, समस्या अथवा घटना जिन परिस्थितियों में घटित होती है उसके बारे में जरूरी खोज एवं प्रयोग किए जाएं। दूसरा, छात्रों द्वारा ऐसे प्रश्न पूछे जाएं जिसका उत्तर शिक्षक द्वारा हाँ या ना में दिया जा सके। आंकड़ों का संग्रह करते समय सूचनाओं का संगठन किया जाता है। शिक्षक छात्रों को एकत्रित प्रदत्तों से परिणाम निकलवाता है और परिणामों की व्याख्या करता है। नंबर घ है छात्रों व शिक्षकों के समस्या समाधान के लिए प्रयास। इस अवस्था में छात्र व शिक्षक दोनों मिलकर समस्या के लिए समुचित अभियोग के लिए निर्णय लेते हैं। इसमें छात्र अन्वेषण तथा प्रत्यक्ष परीक्षण करके नए तत्वों से परिचित होने के लिए प्रदत्तों का संकलन करता है, परिकल्पनाओं का निर्माण करता है तथा उनके आधार पर कार्य कारण संबंधों की समीक्षा करता है। इसके द्वारा छात्र में कारण प्रभाव और उन, उनमें संबंध स्थापित करने की क्षमताओं का विकास होता है। मतलब यहाँ पे शिक्षक जो है और छात्र छात्र शिक्षक से पूछते हुए समस्याओं का समाधान करने के लिए परिकल्पनाओं का पहले निर्माण करता है, उसके आधार पर कार्य करना शुरू करता है। उसके बाद का जो भी कार्य हो रहा है उसमें संबंध और समीक्षा भी देखता है। उसके बाद छात्र में कारण प्रभाव और उससे संबंधित संबंध स्थापित करने की क्षमताओं का विकास करता है। मतलब कारण क्या है और उसके प्रभाव क्या होंगे, इन दोनों में वो संबंध स्थापित करने की कोशिश करता है। नंबर अंगा है पूछताछ प्रक्रिया का विश्लेषण। इस अवस्था में छात्रों को उसकी पूछताछ की प्रक्रिया का विश्लेषण करने के लिए कहा जाता है। संपूर्ण पूछताछ प्रक्रिया में पूछे गए प्रश्नों, एकत्रित की गई सूचनाओं का मूल्यांकन और विश्लेषण है। शिक्षक पूछ पूरी पूछताछ की प्रक्रिया का मूल्यांकन तथा पुनर्निरीक्षण करता है और उपयुक्त निर्णय लेकर निष्कर्ष तक पहुँचने का अभ्यास करता है। नंबर तीसरा देखते हैं सामाजिक प्रणाली।
पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान सामाजिक प्रणाली के नियंत्रण को बहुत अधिक महत्व देता है। मतलब यहाँ पे पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान जो है वो सामाजिक प्रणाली के नियंत्रण को बहुत अधिक महत्व देते हैं। लेकिन जहाँ तक विचारों के आदान प्रदान का प्रश्न है तो शिक्षक और छात्र दोनों ही इस प्रतिमान में बराबर की भूमिका निभाते हैं। मतलब सामाजिक प्रणाली का जो प्रति, जो जिसमें प्रतिमान निश्चित होगा उसमें शिक्षक और छात्र दोनों ही बराबर की भूमिका निभाएँगे। शिक्षक का अंतर्दृष्टि आलोचनात्मक होता है, मतलब शिक्षक का जो दृष्टिकोण होगा वो आलोचनात्मक होगा। मतलब जो भी कमियाँ रहेंगी छात्र के द्वारा वो उस कमियों में की आलोचना करेगा जिससे छात्र अपनी कमियों को दूर कर पाए। शिक्षक समय आप यहाँ पे देखेंगे शिक्षक समस्त क्रियाओं को नियंत्रित करता है। मतलब जो भी क्रियाएँ छात्र के द्वारा की जा रही हैं उस पर शिक्षक का पूर्ण नियंत्रण होता है। शिक्षक बौद्धिक वातावरण बनाने का प्रयास करता है। शिक्षक छात्रों को पूछताछ करने और इस दिशा में ठीक प्रकार आगे बढ़ते रहने हेतु अधिक से अधिक प्रोत्साहित करता है। मतलब जहाँ भी छात्रों से त्रुटियाँ होती हैं वो उसमें सुधार भी करता है और उनको एक बौद्धिक वातावरण प्रदान करता है जिससे वो उसमें जो भी उनकी कमियाँ उसको दूर करके आगे बढ़ें। लेकिन जैसे जैसे छात्र पूछताछ के ढंग से परिचित होने लगता है, शिक्षक छात्रों पर नियंत्रण कम करने लगता है। मतलब जैसे जैसे छात्र निपुण होने लगता है वहाँ पे शिक्षक नियंत्रण कम करने लगता है जिससे वो सेल्फ डिपेंड बन सकें। वह छात्रों को सक्रिय सहयोग देकर उन्हें सोचने विचारने के लिए इस प्रकार प्रेरित करता है कि वे समस्या समाधान करने और रहस्यों की खोज करने के लिए वैज्ञानिक ढंग का प्रशिक्षण प्राप्त कर सकें। नंबर फोर देखते हैं मूल्यांकन प्रणाली। यह प्रतिमान पाठ्य वस्तु से संबंधित विशिष्ट प्रकार की समस्याओं के शिक्षण के लिए प्रयुक्त किया जाता है। छात्रों की समस्याओं की अनुभूति कराने के लिए शिक्षक अपने उदाहरण प्रस्तुत करता है, प्रशिक्षण में उसकी आवश्यकता का उल्लेख करता है। इसके मूल्यांकन के लिए परीक्षाएँ प्रयुक्त करता है और यह मालूम किया जाता है कि छात्र अपनी समस्याओं का समाधान करके अपने कार्य को कितने प्रभावशाली ढंग से कर सकते हैं। इस प्रतिमान के प्रयोग हेतु शिक्षक को निम्न प्रकार की अतिरिक्त मदद की आवश्यकता पड़ती है। एक तो पूछताछ करने के उचित तरीकों और युक्तियों के बारे में उचित प्रशिक्षण व छात्रों के ज्ञान के स्तर की जानकारी और दूसरा लिखित रूप में किसी समस्या अथवा घटना का वर्णन करने वाली सामग्री।
मतलब छात्रों के ज्ञान के स्तर से जानकारी इकट्ठा करता है शिक्षक और दूसरी तरफ़ लिखित रूप में भी किसी समस्या अथवा घटना का वर्णन करने वाली सामग्री प्रयुक्त करवाता है। नंबर पांचवा देखते हैं, उपयोग। अधिकतर इस प्रतिमान का प्रयोग विज्ञान के विषयों हेतु अधिक उपयोगी रहता है। मतलब विज्ञान विषय में जहाँ पे प्रयोग होते हैं, जहाँ पे छात्र शिक्षक की निगरा, निगरानी में कुछ ना कुछ नया प्रयोग करता है और उसके विषय में वो सीखता और जानता है, तो यहाँ पे आपका ये प्रतिमान बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है, जिससे छात्र अपनी सूचनाओं का विश्लेषण करें और अन्य अवयव से उसकी तुलना करें। इससे पारस्परिक संबंधों का विकास होता है। तो किसी भी समस्या अथवा समस्यात्मक परिस्थितियों को सुलझाने हेतु यह प्रतिमान बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हो जाता है। मतलब रिचर्ड सचमैन पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान इस तरह से एक उपयोगी प्रतिमान के रूप में सामने आता है। जब इस तरह के विषय जैसे विज्ञान के विषय हैं, विज्ञान के विषय में आपका रिचर्ड सचमैन पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होता है, जहाँ पे बच्चे पूछताछ के माध्यम से और आपके समस्या समाधान का प्रयास करते हैं और यहाँ पे देखेंगे आंकड़ों को भी संग्रह करते हैं और सम, समस्या संबंधी जो प्रयोग होते हैं उसको भी करते हैं, समस्या की पहचान भी करते हैं। तो ये सारी आंकड़े बच्चे पूछताछ प्रशिक्षण प्रतिमान के द्वारा ही कलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।